आज गुजरात के मुख्यमंत्री स्री पुपेंगर भाई मेरे साथी विधायक और मेरे दोनों इंचार्ज के साथ मैंने लोगसभा के लिए मेरा नामांकन गांधी नगर सीट से बढ़ा है मेरे लिए बड़ा गवरों का विशाय है कि जिस सीट पर से इसी क्षेत्र का प्रतिनीदित्व श्रद्दे अडवानी जी ने किया पर जिस सीट पर स्वयम नरेंद्र मोदी जी मत दाता है उस सीट को प्रतिनीदित्व करने का मौका मुझे भार की जन्ता पार्टी ने दिया है मैं इसी सीट पर से तीस साल से विढायक संसद रहा हूँ यहीं मैं बहुत छोटे से एक बूत के कारेकरता से संसद तक पहुचा हूँ अपार प्रेम इस खेत्र की जन्ता ने मुझे दिया है और मोदी जी के नेत्रत में पहले मुख्यमंत्रिये नाते और बाद में प्रधान मंत्रिये नाते इस खेत्र में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकारों ने धेर सारे काम की ने शिर्फ इस पांच साल के अंदर 22,000 करोर से ज़्यादा डेवलप्मेंट के काम गांदी नगल लोगशबक शेत्र में हुए है मुझे बड़ा संतोस इस खेत्र की जन्ता ने जब जब भी मैं पार्टी के लिए मेरे स्वयम के लिए वोट मांगने आया मुझे बड़े चाव से बड़े मन से आसिरवाद दिया है और हमेशा मजबूत बहुमत के साथ चुनाव में चीता है इस बार का चुनाव प्रधान मंत्री नरेंद्र भाई को तीसरी बार प्रधान मंत्री बनाने का चुनाव है मैं गांधी नगर की जन्ता को अपिल करना चाहता हूं कि मोदी जी ने देश को सुरक्षित किया है देश को सम्रूत किया है और असी करोर से ज्यादा घरीबों के जीवन में नए उत्सा और नए आसा को पुनर जिवित करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है ये चुनाव में पुर्ण देश नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार चार सो पार के साथ प्रधानमंत्री बनाने के लिए उत्साहित चुनाव की गोशना के पहले और गोशना के बाद रादेश के लद्दात छोड़कर मैं हर कौने में गया हूं हर जगे मोदी मोदी के नारों के साथ भारतिय जनता पार्टी के कारेकरताओं का स्वागत होता है जन सहलाब का अभूत पूर्व आसिरवाद और प्रेम नरेंद्र मोदी जी को प्राप्त हुआ है हम सभी भारतिय जनता पार्टी के कारेकरताओं के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्दी और एक प्रकार से सिध्धी का अनुभाव कराने वाली बाद है। एक कलपना को एक संकल्ब को 130 करोड की जनता का संकल्ब बनाने में सफलता प्रकार अगर इस जबुकाम पर देश को पहुचाना है तो एक पांच साल बहुत महत पूर्ट दस साल जो देश की जनता ने दिये वो यूपीय सरकार ने किये हुए घड़े भढ़ने में गए हैं। अता मैं गादी नगर मतक्षेतर की जनता और पूरे देश की जनता को करबद विनम्रता पूर्वक निवेदन करना चाहता हूं कि आप सभी लोग इतनी चिल चिलाती धूप में सुर्य आसमान में बीच में आ जाए उसके पहले साड़े दस बजे अपना वोट करें अपने परिवार का वोट करें और प्रचंद बहुमत के साथ हर जगे कमल को खिलाए और चार सो पार का लक्स जो भारती जनता पार्टी के कारे करताओं को मोदी जी ने दिया है इसको सिद्ध करने में हमारी सफलता करें हमेशा हमेशा की तरह आपके प्यार का कांशी मैं अमीच सा अब फिर से एक बार वोट की अपिल करता हूं कि आईए साड़े दस वजे आप सभी एक बार मत पिटियों को कमल से भर दिजे और मोदी जी के हाथ मदबूत करिए वंदे मातरम भारत माता कीजे Zee News